हेलो बच्चों, तो आज हम लोग बच्चों इस चैप्टर की आखिरी क्लास करने जा रहे हैं सेट्स की, जिसमें मैं आपको कुछ सिलेक्टेड दो चार क्वेश्चंस हैं जो करवाने जा रहा हूं। और आपको जैसा कि पता है कि अब तो मोस्टली प्रॉपर्टीज वाले क्वेश्चन आपके कोर्स से हट गए हैं, इस वजह से अब मेरे को क्या सिर्फ और सिर्फ आपको वर्ड प्रॉब्लम्स करानी रहनी है। तो आज मैं वही प्रॉब्लम्स करा रहा हूं, तो जल्दी से देखिए और इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कीजिए। जैसे पहला क्वेश्चन लिखवा रहा हूं मैं, ये क्वेश्चन कई सालों से लगातार आ रहा है, तो इसलिए बच्चों आप इस क्वेश्चन को कीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। लिखेंगे जरा, in an examination, in an examination eighty, eighty percent students, eighty percent students in an examination, 80% students passed in mathematics, passed in mathematics, passed in mathematics, comma 72% passed in science, 72% passed in science and 13% failed in both the subject, and 13% failed in both the subject. देखो पहले दो बार मैंने पास लिखवाया और थर्ड टाइम में मैंने फेल लिखवाया, ठीक है, failed in both the subjects. If three one two, three one two, three hundred one, uh, twelve, three one two students passed in both the subjects, passed in both the subjects, find the total number of students, find the total number of students who appeared in the examination. Find the total number of students who appeared in the examination. हाँ जी बच्चों, चलिए बच्चों देखेंगे जरा। हाँ जी, सबसे पहले आप ये देखिए, आपको बोला क्या गया है कि बच्चों मैथ में 80% बच्चे पास हैं, ठीक है। आपसे क्या बोला गया है बच्चों, मैथ में 80% बच्चे पास हैं और, अ, साइंस में, साइंस में बच्चों 72% बच्चे पास हैं, लेकिन दोनों में, लेकिन दोनों में फेल कितने बच्चे हैं, 13%। दोनों में फेल कितने परसेंट है, 13%। यानी जो इंटरसेक्शन वाला हमें हिस्सा मिला वो फेल वाला मिला। तो एक काम करते हैं ना, हम, हम पास में क्यों जा रहे हैं, हम फेल में चलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप बच्चों इधर ध्यान दीजिएगा, यहां पे लिखिएगा the percentage of passed students, तो कितने हैं बच्चों बताइए, बताइए, 80% पास्ड स्टूडेंट्स। तो प्यारे बच्चों अगर स्टूडेंट 80% पास है मैथ में, sorry sorry sorry, the percentage of passed student in mathematics, in mathematics, तो अगर मैथमेटिक्स में पास स्टूडेंट बच्चों 80% है तो मैथमेटिक्स में ही फेल परसेंटेज क्या होगी? तो आप बताएँगे the percentage of failed, failed student in mathematics. तो बच्चों 20% होंगे कि नहीं? ये सिर्फ मैथ की बात हो रही है, कम कंप्लीट की बात नहीं हो रही, सिर्फ मैथ की बात हो रही है कि अगर मैथ में 80% बच्चे पास हैं तो 20% बच्चे फेल होंगे। अच्छा बच्चों, the percentage of passed student in science, तो बच्चों साइंस में 72% बच्चे पास हैं तो साइंस में फेल बच्चे कितने होंगे? The percentage of failed students in science, तो बच्चों कितने होंगे वो? 28%। शायद मैं सही हूं, क्योंकि अपने आप में साइंस एक 100 है जिसमें से 72% बच्चे पास हुए हैं, 28% बच्चे फेल हुए हैं। लेकिन बच्चों, लेकिन the percentage of failed, failed student in both, in both maths and science, बच्चों दोनों में बच्चे फेल कितने हैं? 13% बच्चे फेल हैं। देखो बच्चों हमें परसेंटेज जो दी गई है बोथ में वो क-, किसकी दी गई है? वो फेल वाले की दी गई है। किसकी दी गई है? फेल वाले की। अच्छा बच्चों अब मुझे एक बात बताना, अब मुझे एक सिंपल सी बात बताना, ये जो 20% है ये कौन से बच्चे फेल हैं? मैथ वाले। अच्छा, और ये जो 28% बच्चों ये कौन से वाले हैं? साइंस वाले। लेकिन आपको पता है इसके अंदर एक बात छुपी हुई है, इसके अंदर एक बात छुपी हुई है। कौन सी बात? देखो, क्या यहां पे हमें मैथ लिखने के बाद ओनली मैथ लिखना क्या सही रहेगा? मेरी बात को समझने की कोशिश करिए, थोड़ा सा समझिए मेरी बात को। बच्चों 80% बच्चे मैथ में पास हैं, ठीक है, और 72% बच्चे साइंस में पास हैं। जरा दोनों को ऐड कीजिए तो 152% हो गए ना। और कोई भी चीज अपने आप में कंप्लीट कितनी परसेंट होती है? 100%। और यहां तो ये 152% हो गया। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है बच्चों कि इनमें कुछ बच्चे ऐसे हैं जो मैथ और साइंस दोनों में पास हैं, यानी कि ये एक प्रकार का बच्चों क्या चला रहा है? यूनियन सेट चला रहा है। सही बात है। अब इसमें से हमें कुछ ऐसी चीजें सिलेक्ट करनी है ताकि वो अपनी सेपरेट सेपरेट वैल्यू समझ सके, ठीक है। तो ये 20% बच्चे मैथ में पास हैं, तो बच्चों इसका मतलब पता है क्या है? इसका मतलब यह है कि इनमें से जरूर कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो साइंस में भी पास होंगे।
और 28% बच्चे साइंस में पास हैं, तो जरूर इसका मतलब ये है कि इसमें से कुछ बच्चे मैथ में भी पास होंगे। तो लेकिन बच्चों मुझे ऐसा काम नहीं करना, मुझे ये काम करना है कि सिर्फ मैथ में कितने बच्चे फेल हैं या पास हैं, सिर्फ साइंस में कितने बच्चे पास हैं या फेल हैं, और टोटल मेरे को बोथ का तो मेरे को दिया ही है। तो बस यहाँ पे लिखेंगे the percentage of failed students in in only only in math, only in math. तो बच्चों ओनली इन मैथ में कैसे निकालें? बच्चों मैथ में वैसे कितने बच्चे फेल हैं? 20%, लेकिन 13% बच्चे वो फेल हैं, 13% बच्चे वो फेल हैं जो मैथ और साइंस दोनों में है। तो इसका मतलब 20 में से 13% वो बच्चे निकले जो क्या थे बच्चे, जो मैथ और साइंस दोनों में फेल थे। तो मैंने ये जो 7% निकाला ये किसका निकाला? ओनली मैथमेटिक्स का। ठीक है, अब निकालेंगे the percentage of failed, percentage of failed students only in science, only in science. हाँ जी, तो बच्चों साइंस में वैसे फेल थे 28%, लेकिन इसमें कुछ बच्चे जरूर ऐसे छुपे हुए होंगे जो मैथ वाले भी फेल होंगे। तो इसमें हम ओनली साइंस वाले निकाल देते हैं, क्योंकि 13% कौन है? बोथ वाले। 13% माइनस कर देते हैं तो आया 15%। ठीक है, अब निकालो now, now the percentage of failed students, fail students. अब सिर्फ किन की परसेंटेज निकल रही है? सिर्फ फेल होने वाले बच्चों की। तो देखो ओनली मैथ में फेल कितने बच्चे थे? 7%। ओनली साइंस में कितने बच्चे फेल थे? 15%। और दोनों में कितने बच्चे फेल थे? 13%। ऐड करना बच्चों, 15 और 13 28 और 7 35। तो बच्चों 35% बच्चे वो हैं जो फेल हुए हैं, 35% बच्चे वो हैं, 35% स्टूडेंट्स वो हैं जो क्या हुए हैं? फेल। लेकिन बच्चों हमें जो वो 312 नंबर दिया हुआ है वो किसके दिया हुआ है? वो पास वाले बच्चों का दिया हुआ है। तो बस बात खत्म। तो नाउ हाँ भाई, the percentage of passed student, passed students. तो बच्चों अगर फेल स्टूडेंट 35% है तो कोई भी चीज अपने आप में 100% होती है। तो जब फेल स्टूडेंट 35% है तो पास स्टूडेंट कितने होंगे? 65%। कितने होंगे? 65%। अब हमें क्या निकालना है? Number of students, number of students क्या निकालना हमें? Number of students who appear in the examination, who appear, appear in the examination, हाँ जी, तो बच्चों कैसे निकालते हैं ये, कैसे निकालते हैं परसेंटेज, आपको नंबर कैसे निकालते हैं आपको पता ही होगा। 100 अपॉन में 65 जितना परसेंट है उसको 100 अपॉन में, और बच्चे पास कितने हुए हैं 312, कितने बच्चे पास हुए हैं 312। तो बस सॉल्व कर देंगे इसको, सॉल्व करेंगे, किससे सॉल्व होएगा ये, 13 से हो जाएगा, हम्म हो तो जाएगा 13 से, हम्म 13 से हो जाएगा, 13 5 जा, 13 2 जा 26 और 5 4, और इससे कैंसिल करेंगे 20, तो मल्टीप्लाई करेंगे 480। तो बच्चों 480 स्टूडेंट थे जो क्या थे बच्चों, जो एग्जाम में क्या थे, अपीयर हुए, जिसमें से 312 बच्चे तो पास हुए और बाकी जो बच्चे थे वो क्या हुए, फेल हुए। ठीक है, तो यानी लगभग अगर आपसे फेल स्टूडेंट पूछ ले, नंबर ऑफ फेल स्टूडेंट, तो आप क्या करेंगे, 480 में से 312 माइनस कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो अगर आपसे फेल स्टूडेंट पूछ ले तब भी बता सकते हो, और नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट पूछ ले तब भी बता सकते हो। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप इसे जल्दी से नोट कीजिए। ठीक है, फिर मैं एक क्वेश्चन और करवाता हूं आपको। तो बच्चों आपने क्वेश्चन नोट कर लिया होगा। ठीक है, अब मैं अगला क्वेश्चन करवाता हूं आपको, बहुत ही प्यारा अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, मैं धीरे धीरे करके लेवल बढ़ाऊंगा। ठीक, और ये सारे क्वेश्चन मैं वही करवा रहा हूं जो कई सालों से आए हुए हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ये वाला हमने कर लिया था। हम्म चलिए, तो वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन करने जा रहे हैं हम लोग। ठीक है बच्चों, क्या करने जा रहे हैं, वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन। अच्छे अच्छे क्वेश्चन है। ठीक है, चलिए लिखेंगे जरा, लिखिए, a TV survey, a TV survey gives the following data, a TV survey gives the following data for TV watching, for TV watching, following data for TV watching, following data for TV watching, 60% watch pro, watch program A, 60% watch program A, 60% watch program A, 50%, 50% watch program B, 50% watch program B, 47% watch program C, 47%, 47% watch program C, 28% watch Program A and B, 28% watch programs A and B, 23% watch programs A and C, 23% watch programs A and C, 18% watch programs B and C, 18% watch programs B and C, 8% watch programs, 8% watch programs A, B and C, A, B and C. Draw a Venn diagram and solve the followings. Draw a Venn diagram and solve the followings. देखो बहुत आसान क्वेश्चन लिया मैंने भी, ठीक है। चलिए अब सॉल्व द फॉलोइंग्स में लिखेंगे first point, what percentage, what percentage watch program A and B, what percentage, what percentage watch programs, watch programs A and B but not C, A and B but not C, ठीक है। चलिए अगले दे, आगे देखेंगे, आगे देखेंगे भाई क्या, what percentage, सेकंड लिखेंगे what percentage watch exactly two programs, watch exactly two programs. और अगला what percentage do not watch any program, third लिखेंगे what percentage do not watch any program, ठीक है जी। चलिए शुरू करते हैं बच्चों, एक एक करके शुरू करते हैं, ठीक। चलो यहां पहले वेन डायग्राम बनेगा, ए बी और सी, ठीक है। ये ए सेट यानी ए बी सी, ये ए प्रोग्राम देखने वाले, ये बी प्रोग्राम देखने वाले, ये सी प्रोग्राम देखने वाले, और ये सर्वे पे जो भी हुआ है। अच्छा बच्चों, आपसे बोला गया है टीवी का सर्वे हुआ जिसमें 60% प्रोग्राम देखते हैं ए, ठीक है। Number of persons who watch program A, तो कितना बच्चों? 60%। Number of persons who watch program B, तो कितना है बच्चों? प्रोग्राम बी कितना है? प्रोग्राम बी है आपका 50%। Number of person who watch program C 47%। Number of program programs, number of persons who watch programs, programs A and B, तो कितना है? 28%। Number of person who watch programs A and C, A and C 23%, 23%। Number of persons who watch program B and C 18%, 18%। Number of program who watch, who, uh, who watch program A, B and C, all three, all three programs, तो कितने हैं? 8%। कितना है? 8%। ठीक है, अब चलो आंसर निकालते हैं, आंसर निकालते हैं। देखो इसमें इसने कहीं एटलीस्ट वाला तो पूछा नहीं, और अगर एटलीस्ट वाला पूछता तो बड़े आराम से आंसर निकाल देते, A plus B plus C minus A intersection B minus A intersection C minus B intersection C plus A intersection B intersection C. ये कब निकालते? जब वो आपसे एटलीस्ट पूछते कि at least one of the, one of the, these programs watch, ठीक है, एक भी प्रोग्राम अगर देख रहे हैं तो, ठीक है, इन तीनों में से। लेकिन पहले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है what percentage, what percentage watch program A and B but not C, यानी, अ, watch programs A and B but not C, यानी ए और बी तो देखें लेकिन सी नहीं देखें, ठीक है, ए और बी तो देखें लेकिन सी नहीं देखें। अच्छा बच्चों, अब मुझे एक सिंपल सी बात बताना, ये पूरा का पूरा ए कितना है? 60%, ये पूरा का पूरा बी कितना है? 50%, और ये पूरा का पूरा सी कितना है? 47%। लेकिन बच्चों आप मुझे एक बात बताओ, ए बी और सी तीनों कितने परसेंट हैं? बच्चों तीनों 8% हैं। तीनों कितने परसेंट हैं? ये तीनों कितने बच्चों? 8% है तीनों, ठीक है। अच्छा मुझे एक बात बताओ, जब ये बीच वाला हिस्सा तीनों का 8% है तो ए और बी अब क्या एट, 28 रहेंगे? यानी ए और बी कौन सा हिस्सा है बच्चों? ए और बी आपका ये वाला हिस्सा है, ए और बी ये हिस्सा है, सही बात है, ए और बी ये हिस्सा है, लेकिन बीच वाला एट, एट परसेंट है, तो ये वाला हिस्सा कितना परसेंट बचा होगा जल्दी बता दो। ये वाला हिस्सा आपका ट्वेंटी परसेंट बचा होगा कि नहीं बचा होगा? ये वाला हिस्सा आपका ट्वेंटी परसेंट होगा कि नहीं होगा? अरे डेफिनेटली होगा ट्वेंटी परसेंट। क्यों? क्योंकि ये पूरा ए इंटरसेक्शन बी अट्ठाईस परसेंट है, जिसमें से बीच वाला ए परसेंट, एट परसेंट है, तो ये कितना बच गया? ट्वेंटी परसेंट बच गया। इसी तरीके से B intersection C, B intersection C अठारह परसेंट है, जिसमें से आठ ही है, तो ये कितना परसेंट बच गया? ये दस परसेंट बच गया, ठीक है। इसी तरीके से A intersection C, A intersection C total तेईस परसेंट है, जिसमें से आठ परसेंट यहां है, तो यहां कितना बचा? पंद्रह परसेंट। यहां कितना बचा? पंद्रह परसेंट। इस तरीके से बच्चों मैं इसको सेपरेट कर सकता हूं कि नहीं कर सकता? आप बताइए। हाँ जी, कि जब बीच में ही आठ परसेंट आ गया तो अगर ये पूरा अट्ठाईस है तो ये वाला कितना होगा? बीस। अगर बीच में एट आ गया तो ये पूरा अगर अठारह तो ये कितना होगा? दस। अगर ये पूरा तेईस है, बीच में आठ आ गया तो ये कितना होगा? पंद्रह। अच्छा, अब मुझे एक सिंपल सी बात बताना बच्चों, अब मुझे एक सिंपल सी बात बताना, जब ऐसी बात है तो अगर ये ए पूरा का पूरा सिक्सटी है, अगर ये ए पूरा का पूरा सिक्सटी है तो उसमें से अगर मैं ये वाले हिस्से माइनस कर दूं बीस और तेईस, बीस परसेंट माइनस आठ परसेंट माइनस पंद्रह परसेंट, तो ये आपका बीस और ये पंद्रह कितना होता है? पैंतीस, पैंतीस और आठ कितना होता है? फोर्टी थ्री। तो बच्चों ये हिस्सा आपका सत्रह परसेंट बचेगा, ओनली ए, ओनली ए आपका कितना बचेगा? सत्रह परसेंट। इसी तरह अगर मैं पूरे बी में से, इसी तरीके से अगर मैं पूरे बी में से, अगर पूरे बी में से, पूरा बी कितना है? फिफ्टी परसेंट, पूरे बी में से ये सब माइनस कर दूं ट्वेंटी, एट और टेन, तो कितना हो जाएगा? पचास परसेंट माइनस, हाँ भाई तीस माइनस अड़तीस, तो यानी कि तो ओनली बी कितना आ जाएगा? बारह परसेंट। ओनली बी कितना आ जाएगा? बारह परसेंट आएगा ओनली बी। अब ओनली सी की बात करता हूं, अब ओनली सी की बात करता हूं। हाँ जी, ओनली सी कितना है? फोर्टी सेवन परसेंट, जिसमें से पंद्रह परसेंट, आठ परसेंट और दस परसेंट अगर मैं माइनस कर दूं, अगर दस पंद्रह परसेंट में माइनस कर दूं तो कितना आएगा? फोर्टी सेवन परसेंट माइनस पच्चीस और आठ कितना होगा? तैंतीस परसेंट, तो बचा कितना? फोर्टीन परसेंट। तो इसका मतलब बच्चों ओनली सी कितना आ गया आपका? फोर्टीन परसेंट आ गया। ओनली सी कितना आ गया आपका? फोर्टीन परसेंट आ गया। यहां तक बात पल्ले पड़ी। चलो अब उसने क्या मांगा है आपसे? उसने आपसे मांगा है ए और बी तो हो लेकिन सी ना हो, ए और बी तो हो लेकिन सी ना हो। तो इनमें से ऐसा कौन सा हिस्सा है, इन सब में से ऐसा कौन सा हिस्सा है जो ए और बी तो है लेकिन सी नहीं है? तो देखो बच्चों इस ट्वेंटी परसेंट को देखो, इस ट्वेंटी परसेंट वाले हिस्से में ए और बी तो है लेकिन सी का कोई हिस्सा नहीं है, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा? Twenty percent.
अच्छा, अब सेकंड क्वेश्चन देखो, सेकंड क्वेश्चन में क्या बोला है? सेकंड क्वेश्चन में बोला what percentage watch exactly two program, watch exactly two program. हाँ जी, एग्जैक्टली टू प्रोग्राम वाले हिस्से कौन कौन से हैं? एग्जैक्टली टू प्रोग्राम वाले हिस्से, एक तो ये ट्वेंटी परसेंट है, एक फिफ्टीन परसेंट है, एक टेन परसेंट है, तो यहीं पे कर दो। क्यों? ट्वेंटी परसेंट में कौन आ रहा है? ए और बी, फिफ्टीन परसेंट में ए और सी, टेन परसेंट में बी और सी, तो कितना हो गया पैंतीस और दस यानी कि तीस और पंद्रह पैंतालीस, यानी फोर्टी फाइव परसेंट लोग ऐसे हैं जो बिल्कुल दो प्रोग्राम देखते हैं, ठीक है। और थर्ड क्या है? What percentage do not watch any program, what percentage do not watch any program. तो भाई ऐसे कितने लोग हैं जो कोई भी परसेंट यानी कि कोई भी प्रोग्राम नहीं देखते, ठीक है भाई। तो लो भाई, do not watch any program, do not watch any program. हाँ जी बच्चों, तो कैसे निकालेंगे भाई? टोटल क्या होता है? हंड्रेड परसेंट। टोटल क्या होता है? हंड्रेड परसेंट। और इस हंड्रेड परसेंट में से इन ए बी सी का सम निकाल दो, माइनस कर दो, तो आपके पास नॉट आ जाएगा। तो मतलब seventeen percent plus twenty percent plus twelve percent plus eight percent plus fifteen percent plus ten percent plus fourteen percent, ये सब क्या कर दो भाई, यानी जितना भी है ना ये एक दो तीन चार पांच छह सात, ये सातों हंड्रेड परसेंट में से माइनस कर दो, अपने आप आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो देखो सत्रह बीस, सत्रह और बीस कितने हो गए? सैंतीस, सैंतीस और बारह उनचास, उनचास और आठ कितने हो गए? उनचास और आठ हो गए तो आपके सत्तावन, सत्तावन और पंद्रह कितना हो गया आपका? बहत्तर, बहत्तर और दस कितना हो गया? बहत्तर और दस बयासी, ठीक है, बयासी और चौदह कितने होते हैं? छियानवे परसेंट, तो छियानवे परसेंट, तो माइनस कर देंगे तो चार परसेंट। तो चार परसेंट लोग ऐसे हैं जो कोई भी प्रोग्राम नहीं देखते हैं, चार परसेंट लोग ऐसे हैं जो कोई भी प्रोग्राम नहीं देखते हैं। तो बच्चों आप वेन डायग्राम की सहायता से ही सारा का सारा क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, और ऐसे क्वेश्चनों को वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन कहा जा सकता है। अगर आप कहोगे तो मैं फॉर्मूले से भी करा के दिखा सकता हूं, लेकिन जब मेरे पास सारी चीजों की वैल्यू है तो मैं उसे वैल्यू से क्यों ना कर दूं, ठीक है। तो मैंने आपको फॉर्मूले वाला तरीका एनसीईआरटी से सिखा दिया है और वैल्यू बेस्ड वाला तरीका यहां पे सिखा दिया है। कर लो, कर लो, फिर इसके बाद एक क्वेश्चन और करवाता हूं, जल्दी से नोट कीजिए, वीडियो पॉज करके जल्दी से कर लीजिए, फिर एक क्वेश्चन और करते हैं, ठीक है। चलिए देखेंगे जरा बच्चों, एक, एक और क्वेश्चन देखेंगे, या उम्मीद करता हूं आपने नोट कर लिया होगा, ठीक है।
हम्म, चलिए बच्चों लिखेंगे जरा। लिखिए, in an university, in a university, in a university out of 100 students, in a university out of 100 students, out of 100 students, 15 offered mathematics only, 15 offered mathematics only. भाई दे, ये एक बात ध्यान रखना आप लोग, वर्ड्स को बहुत अच्छे से समझ के चलना, क्योंकि बच्चों सेट्स के काम में वर्ड्स का ही खेल है। अगर आप वर्ड्स को समझ गए ना तो समझ लो आपने सारी जंग जीत ली, ठीक है। हाँ जी, तो 100 स्टूडेंट्स, 15 offered mathematics only, 12 offered statistics only, 12 offered statistics only, 8 offered physics only, 8 offered physics only, ठीक है। आगे लिखेंगे 40 offered physics and maths, 40 offered physics and maths, 20 offered physics and statistics, 20 offered physics and statistics. आगे लिखेंगे 10 offered math and statistics, 10 offered math and statistics and 65 offer physics, 65 offer offered physics, 65 offered physics. By, अब लिखेंगे by drawing a Venn diagram, by drawing a Venn diagram find the number, by drawing a Venn diagram find the number of students, by drawing a Venn diagram find the number of students who, who first, first point लिखेंगे offered mathematics, first offered mathematics, second तो प्यारे बच्चों, कहां तक बता दिया था कि by drawing a Venn diagram find the number of students who first offered mathematics, second offered statistics, first है ऑफर्ड मैथमेटिक्स, सेकंड ऑफर्ड स्टैटिस्टिक्स, और third did not offer, did not offer any of the above, did not offer, did not offer any of the above, any of the above three subjects, any of the above three subjects. बच्चों बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, सेकंडों में सॉल्व हो जाएगा, लेकिन इसमें एक छोटी सी बात समझनी है, उसके बाद ये क्वेश्चन। और मेरे, मेरे हिसाब से अब आपके हर तरह के वर्ड प्रॉब्लम्स के लेवल क्लियर हो गए हैं। नेक्स्ट क्लास में नया चैप्टर शुरू करूंगा मैं, ठीक है। पीएमआई आपके कोर्स से हट गया तो अभी फिलहाल मैं फिफ्थ चैप्टर शुरू करूंगा इसके बाद, ठीक है। चलिए सबसे पहले जो जो बोला वो लिख लेते हैं। क्या बोला उसने? यूनिवर्सिटी 100 बच्चों में से 15 को 15 जो ऑफर करती है only mathematics. Number of students, number of students who have, भाई क्या, who has, uh, who have क्या ले, क्या ले रखा बच्चों, ओनली मैथमेटिक्स, ओनली मैथ्स। तो कितने बच्चे ऐसे ओनली मैथ्स वाले? 15। Number of student who have only क्या भाई, स्टैट्स। तो स्टैट्स वाले बच्चों, स्टैट्स वाले कितने बच्चे हैं? 12। Number of students who have only physics, तो बच्चों फिजिक्स कितने बच्चों के पास है? ओनली फिजिक्स, यहां पे ओनली की बात हो रही है अभी, 8, ठीक है। अच्छा अब कह रहे हैं कि भाई 40 बच्चे ऐसे हैं जिनको फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स दोनों मिले हुए। Number of student who have physics both, both who have both physics and mathematics, physics and math, तो इत-, ये है 40 बच्चे। Number of student who have both physics and stats कितने बच्चे हैं? 20। Number of student who have, uh, who have both, uh, stats and math, तो मैथ्स एंड स्टैट्स जो भी है वो कितने हैं बच्चों? 10। कितने? 10। And number of student who have physics, आप कहोगे 65, आप कहोगे सर फिजिक्स और फिजिक्स ये दो बार दे दिया, ये कैसी कहानी है? तो कहानी मैं समझाऊंगा बच्चों आपको, ठीक है, कि क्या है। अब बाकी जो जो पूछे हम बताएंगे। बच्चों इस फिजिक्स का मतलब पता है क्या है? इस फिजिक्स का मतलब है कि इसके अंदर आपके ऑल थ्री वाले भी आ गए, ठीक है, फिजिक्स और देखो अभी रुको, मेरे को पहले वेन डायग्राम बनाने दो, फिर मैं समझाता हूं कि क्या चक्कर है इसका।
ठीक है, ये मैथ्स है, ये स्टैट्स है, ये फिजिक्स है, ठीक है। अब देखो इस फिजिक्स 65 का मतलब ये है कि ये पूरा का पूरा फिजिक्स, जिसमें फिजिक्स और मैथमेटिक्स भी आ रहा है, फिजिक्स और स्टैट्स भी आ रहा है, और ये तीनों वाले पार्ट भी आ रहे हैं, इस फिजिक्स का मतलब ये है। और ये only physics, only physics, only stats, only maths का मतलब पता है क्या है? ओनली फिजिक्स, ओनली फिजिक्स मतलब ये वाला हिस्सा जिसमें और कोई चीज मैच नहीं कर रही, तो ये है 8। ओनली स्टैट्स मतलब ये वाला हिस्सा जिसमें ये आ रहा है 12। ओनली मैथ मतलब ये वाला हिस्सा जिसमें आ रहा है 15। अब बच्चों ये देखो, physics and math, physics and math, physics and math यानी ये पूरा हिस्सा, यानी मतलब ये हिस्सा और ये हिस्सा 40 है। Physics and stats, physics and stat ये पूरा हिस्सा 20 है। Stats and maths, stats and maths, ठीक है, स्टैट्स एंड मैथ्स ये पूरा हिस्सा कितना आपका 10। तो बच्चों लेकिन हमें क्या बीच वाला हिस्सा पता है, ये बता दो मुझे। अगर बीच वाला हिस्सा पता होता बच्चों तो हम डायरेक्ट माइनस करके ये वाला हिस्सा निकाल लेते। कोई बात नहीं भाई, कोई दिक्कत नहीं। हम क्या करेंगे, हम लेट करते हैं कि ये बीच वाला हिस्सा मान लो x है, ये बीच वाला हिस्सा क्या है, x। अब बच्चों एक बात बताओ, अगर ये बीच वाला हिस्सा x है तो मैथ्स और स्टैट्स वाला हिस्सा क्या होगा, बताना। मैथ और स्टैट्स वाला हिस्सा क्या होगा मुझे जल्दी से बता दो। तो बच्चों मैथ और स्टैट्स वाला हिस्सा भाई टोटल ये पूरा 10 है, तो ये वाला हिस्सा क्या होगा, 10 माइनस एक्स, हाँ कि ना। अब देखो फिजिक्स और स्टैट्स वाला हिस्सा 20 है, फिजिक्स, ये फिजिक्स और स्टैट्स वाला टोटल हिस्सा 20 है, जिसमें से बीच वाला एक्स है, तो ये क्या होगा, 20 माइनस एक्स, हाँ कि ना। अब देखो भाई math and physics, math and physics वाला टोटल हिस्सा 40 है, जिसमें से बीच वाला हिस्सा एक्स है, तो ये वाला हिस्सा कितना होगा, 40 माइनस एक्स, हाँ कि ना। तो देखो मैंने ये सारे के सारे पार्ट्स आपस में कैलकुलेट कर लिए, अब मेरा काम खत्म। देखो बच्चों total number of students, total number of students, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने, 100। Let, let the number of student, student who have all three subject, who have all three subject, हाँ भाई, तो तीनों सब्जेक्ट्स जिनके पास हैं वो कितने बच्चे हैं, एक्स बच्चे। वो कितने बच्चे मान लिए मैंने, एक्स। तो हाँ जी, अब यहां so, so the number of student who have only, only maths and stats, तो बच्चों मैथ्स और स्टैट्स वाले ओनली, ओनली मैथ्स और स्टैट्स वाले कितने बच्चे हैं, 10 माइनस एक्स।
सो हाँ जी, the number of student who have only, हाँ जी क्या है, only physics and math, only physics and math, only physics and math, only physics and math वाले कितने बच्चे हैं, 40 minus x. The number of student who have only, हाँ जी 10 माइनस एक्स किसका था, स्टैट्स एंड मैथ का, ठीक है, स्टैट्स एंड मैथ का, ठीक है। 40 माइनस एक्स किसका था, 40 माइनस एक्स था फिजिक्स एंड मैथ का। अब कौन रह गया, ओनली फिजिक्स एंड स्टैट्स, तो इसका कितना है 20 माइनस एक्स, ये है। अब जो जो क्वेश्चन बोला है करते चलो। क्वेश्चन नंबर इसका फर्स्ट, क्या क्वेश्चन बोला है फर्स्ट बच्चों, जल्दी बता दो मुझे। पहले बोला मैं ऑफर्ड मैथ, यानी ये पूरा मैथ निकालो। फिर कह रहा है ऑफर्ड स्टैट्स, पूरा स्टैट्स निकालो। लेकिन बच्चों मजा तब आएगा जब एक्स की वैल्यू निकल जाए, मजा तब आएगा जब एक्स की वैल्यू निकल जाए। तो एक्स की वैल्यू कैसे निकलेगी देखो नाउ बच्चों, ऑफर्ड फिजिक्स, ऑफर्ड फिजिक्स वाले कितने बच्चे हैं, बस मुझे इतना बता दो। 65 है ना। ये फिजिक्स किससे मिलके बना है, मेरे हाथ को देखना, फिजिक्स किससे मिलके बना है, इस पूरे से मिलके बना है कि नहीं बना है, है ना। और इस पूरे के बीच में कौन कौन आ रहा है, इस पूरे के बीच में 8 आ रहा है, 40 माइनस एक्स आ रहा है, एक्स आ रहा है, 20 माइनस एक्स आ रहा है, हाँ कि ना भाई। इस पूरे घेरे में, इस पूरे घेरे में कौन कौन आ रहा है, 8, 40 माइनस एक्स, एक्स और 20 माइनस एक्स, ये सारे आ रहे हैं। यानी इन सबको मिला के ही तो 65 बनेगा ना, क्योंकि फिजिक्स वाले ये सारे हैं, फिजिक्स वाले ये सारे हैं। अब कहोगे सर मैथ भी तो आ रहा है, स्टैट्स भी तो आ रहा है। बच्चों 50 बार सीख चुके हैं कि ये जो हिस्सा है कॉमन, कॉमन वाला हिस्सा हम किस तरफ भी गिन सकते हैं, किसी भी तरफ। तो x से x तो कट गया, 40 और 20 60 और 8 68, माइनस एक्स बराबर 65, 68, ये 65 इधर आके माइनस बराबर एक्स, तो बच्चों x बराबर कितनी वैल्यू आ गई, 3। तो इसका मतलब ये x की वैल्यू क्या आ गई, 3। तो अब मैं इस, इसी डायग्राम को दोबारा बना रहा हूं, इसी डायग्राम को दोबारा बना रहा हूं, ठीक है। मैथ स्टैट्स फिजिक्स, अगर ये 15 है, ये 3 है, तो ये 7 होगा, ये कितना होगा 17, ये कितना होगा जल्दी बताओ 37, और ये कितना 8। समझ में आ गई बात? फटाफट नोट करो, वीडियो पॉज करो और एक मिनट में इसको नोट करो। हम्म, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपने वीडियो पॉज करके नोट कर लिया होगा और एक्स की वैल्यू निकल चुकी है आपकी, ठीक है। अब मैं ये सारा मिटा रहा हूं यहां से, ठीक है। अब जो जो आपसे बोला है वो वो करो आप, ठीक है।
अब क्या बोला उसने, अब आप कुछ भी कर सकते हो। उसने क्या बोला, पहला ऑफर्ड मैथ, ऑफर्ड मैथ, हाँ जी, मैथ किस किस को मिला के मिली है आपके पास बताओ। मैथ आपको ये पूरे टारगेट को मिला के मिली है, मतलब 15 plus 10 minus x plus x plus 40 minus x, मतलब ये मैथ आपको ये पूरे को मिला के मिली है, ठीक है। तो चलिए x x तो कट गया, 15 प्लस 10 प्लस 40 और x की वैल्यू कितनी है 3, तो 15 प्लस 10 40 में से 3 गया 37, ऐड कर दो 30 और 20 50, 50 और 12 कितने होते हैं 62, आंसर। तो मैथ कितने हैं 62। सेकंड ऑफर्ड स्टैट्स कितने हैं बच्चों, स्टैट्स वाले कौन है, स्टैट्स वाले ये पूरे हैं। ऐड करना शुरू करो, 12 plus ten minus x plus x plus twenty minus x, x x cut गया, 12 प्लस 10 प्लस 20 और ये x की वैल्यू 3, हाँ जी, तो 12 प्लस 10 प्लस 17, तो कितने हो गए 10 20 30 और 9 39, 39। कोई दिक्कत बच्चों? 10 20 30 और 7 2 9, 39। अब आता है थर्ड, थर्ड वाले में देखो ध्यान से देखो क्या लिखा है। थर्ड वाले में लिखा है, लिखा है did not offer any of the three subject, मतलब कोई भी सब्जेक्ट नहीं लिया है। तो कोई भी सब्जेक्ट नहीं लेने वाली पार्टी कौन सी है, ये जो बाहर वाली है। मतलब अगर मैं इसका यूनियन निकाल दूं, इस पूरे का यूनियन निकाल दूं और पूरे में से, पूरा कितना है, पूरा 100 है, पूरे में से ये हिस्सा माइनस कर दें तो ये वाला हिस्सा आ जाएगा। सही बात है। तो did not बोला है ना, तो did not से पहले आप क्या करो, चलो ठीक है did not निकालते हैं। नाउ did not, ठीक है, did not आगे क्या लिखा है, offer any subject, offer any subject. तो बस ठीक है, 100 माइनस क्या, इन पूरे का सम, इन पूरे का सम, इन पूरे का सम, तो 15 plus 10 minus x plus x plus 40 minus x, ठीक है, plus 20 minus x plus 12 plus 8, तो 100 माइनस, हाँ जी, x से x cut गया, ठीक है, 15 प्लस 10 प्लस 40 प्लस 20 प्लस 12, ठीक है, प्लस 8, x और x माइनस का 2x, तो 100 माइनस 100 माइनस 15, हाँ जी, अब ऐड करना जरा, 15 और 10 25, 25 और 60, 25 और 60 कितने होते हैं बच्चों, 25 और 60 होते हैं 85, 85 और 20, 85 और 20 कितने होते हैं बच्चों, 85 और 20 होते हैं 105, ठीक है, 105, और माइनस का 2, x कितना है 3, तो 100 माइनस 105 माइनस थ्री टू जा सिक्स, तो 100 माइनस ये कितना हो गया, 105 में 6 जाएगा 99, तो यानी माइनस वन, यानी कि एक ऐसा बच्चा है जिसने कोई भी सब्जेक्ट उसको ऑफर नहीं किया गया, सिर्फ एक ही ऐसा स्टूडेंट है जिसको कोई भी सब्जेक्ट ऑफर नहीं किया गया और बाकी सारे सब्जेक्ट ऑफर हुए। ठीक है, तो बच्चों इसी के साथ आज की क्लास खत्म और आपका ये चैप्टर भी खत्म। नेक्स्ट क्लास में नई चैप्टर को शुरू करेंगे। ठीक है, तो चलिए इस सारे को नोट कर लीजिए और आज की क्लास यहीं ओवर करते हैं। चलिए बाय।